हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं investment casting के बारे में। बहुत ही खूबसूरत तरीके से आपको समझ आ जाएगा, आराम से बैठिए और इसको समझिए। देखो, हमारे पास कास्टिंग हमने करनी है तो हमें चाहिए मेन मेन बात क्या है, मोल्ड, मोल्ड और उसके लिए पैटर्न। अभी पैटर्न जो है वो अलग-अलग वे से बनाए जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि वुडन के पैटर्न होते हैं, तो कुछ पैटर्न ऐसे होते हैं जो क्या हम थ्री डी प्रिंटिंग से बना सकते हैं। अब थ्री डी प्रिंटिंग आपको पता है आजकल का फ्यूचर में थ्री डी प्रिंटिंग का ही आ रहा है। पैटर्न बनाते हैं, उसी से मोल्ड तैयार करते हैं, मोल्ड के बाद हम कास्टिंग तैयार करते हैं। तो एक एक स्टेप हम समझेंगे किस तरह से करते हैं। तो स्टार्टिंग हम करते हैं प्रिंटिंग से। ये देखिए थ्री डी प्रिंटिंग मशीन है, हमने इसके ऊपर थ्री डी प्रिंट बना देना है। थ्री डी प्रिंट हम जब बनाते हैं तो इस तरह का हमारे पास आ जाता है। तो कितना खूबसूरत है, पहले आपको दिखाना चाहूंगा कि ये किस तरह से बनता है। तो हमारे पास अगर मान लो कि थोड़े से अजीब अलग से शेप्स है, ये देखिए हमारे पास टर्बो चार्जर है, तो इस तरह का शेप तैयार करना, इस तरह का पैटर्न तैयार करना बहुत ज्यादा मुश्किल है, बहुत ज्यादा मुश्किल है। अगर हम कहें कि वुडन पैटर्न तैयार कर दोगे, इस तरह का वुडन पैटर्न तो तैयार नहीं होता। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये देखो किस तरह से शेप है इसकी, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें बनाना पड़ेगा थ्री डी प्रिंटिंग से। तो हम इसको सफाई कर लेते हैं, बना लेते हैं पैटर्न पहले थ्री डी प्रिंटिंग से, इसकी पूरी सफाई कर लेते हैं। इसके बाद इसको पोस्ट प्रोसेसिंग में अंदर डालते हैं, अल्कोहल के अंदर इसको डिप करते हैं, ओके, और इसको ओवर the night एक पूरी रात के लिए इसको इस तरह से हैंग करके रखते हैं ताकि वो सारा आराम से ड्राई हो जाए, सूख जाए। उसके बाद मेन काम क्या है कि हमने इसके अंदर मोल्टन मेटल डालना है ना, तो उसके लिए हम क्या कर देते हैं कि हमें इसके साथ गेट्स बनाने पड़ते हैं। ये देखिए इस तरह से गेटिंग सिस्टम बनाना पड़ता है, जिसके कारण उसके अंदर जाएगा हमारे पास मोल्टन मेटल। तो हमारे पास ये जो ट्री, इसको हम कह देंगे गेटिंग का ट्री कह देंगे। देखो एक एक करके कैसे जोड़ा जा रहा है, जोड़ा जा रहा है, ये देखिए, तो ये इसके साथ जुड़ जाएगा। और इवन इसके अंदर होल्स ना हो, ये गेटिंग सिस्टम जो है इसके अंदर होल्स ना हो, इसके लिए हमें चेकिंग करनी पड़ती है कि इसके अंदर होल्स तो नहीं है। उसके बाद हम इसको सिरामिक में डिप करते हैं, इस तरह से सिरामिक में डिप करेंगे और इसके ऊपर लेयर चढ़ाते हैं इस तरह से सैंड की, देखो इस तरह से, ठीक है। तो ये सिरामिक की लेयर, सैंड की लेयर इसी तरह से बार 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 करते रहते हैं और इस तरह का हमारे पास बन जाता है। तो अब देखिए अंदर क्या है, अंदर हमारे पास थ्री डी प्रिंटिंग वाला पैटर्न है और उसके ऊपर हमने क्या चढ़ा दिया, सिरामिक का पैटर्न चढ़ा दिया है, ठीक है, सिरामिक का ऊपर कोटिंग चढ़ा दिया है, सॉरी, तो कोटिंग उसके ऊपर आ गया है सिरामिक का। तो इसको क्या करेंगे, इसको अब ये देखिए रखा और गर्म करेंगे इसको। गर्म करने से होगा क्या, इसके अंदर का जो अंदर जो हमने थ्री डी प्रिंटिंग से तैयार किया था ना, वो बर्न आउट हो जाएगा, वो पिघल के बाहर आ जाएगा और अंदर क्या रह जाएगा, अंदर होलो कैविटी मोल्ड रह जाएगा हमारे पास। बात समझे? दिमाग देखो, अंदर एक तरह से ये समझें कि मोम है हमारे पास, है ना, जैसे हम मोमबत्ती में यूज करते हैं, वो है कि उसका उसको अंदर डाला हुआ, ऊपर सिरामिक की हमारे पास लेयर आ गई, उसको पिघला लिया, बाहर निकाल दिया। अब अंदर जो भी मेल्टन आपने डालना है, मेटल डालना है, वो मेटल उसके अंदर जम जाएगा और वो वैसी ही शेप ले लेगा। अब ये देखिए हमारे पास इसमें फायदा ये ऐश रेजिड्यू, मतलब इसमें ऐश नहीं बचती कोई भी, ऐश मतलब हमारे पास राख वगैरह कुछ नहीं बचता है। और इसके अंदर होलो कैविटी बन गई, ये देखो होलो कैविटी बन गई। ये देखिए अब होल तैयार हो गया, देखिए ये होल तैयार हो गया। तो ये होल सारा साफ करने के बाद इसको भी ऊपर एक लेयर बना देते हैं ताकि अगर गलती से कोई होल छोटा मोटा बचा है वहां से ना आ जाए, बाहर ना आ जाए कुछ भी। अब हमारे पास एक्चुअल कास्टिंग का टाइम अब आया है। ओके, जो सारी मेहनत की, कितनी मेहनत की है कि हमने पहले पैटर्न तैयार किया है, हमने उसको पिघलाया, बाद उसके ऊपर सिरामिक्स चढ़ाया, उसको अंदर पिघलाया, उसको मोल्ड बनाया, उसके बाद अब एक्चुअल काम आ गया क्या, कास्टिंग। वो बहुत ही खूबसूरत, बड़ा मतलब पिघला हुआ लोहा खतरनाक जरूर है मैं मानता हूं, लेकिन खूबसूरत भी बहुत लगता है। तो कितनी ड्रेस देखो किस तरह की कंपनी उनको देती है, ठीक है। ये हमारा अगर <laughs> हमारी छोटी कंपनियां हो ना, हमारे लोकल कंपनियां हो, तो ये ड्रेस वगैरह कुछ नहीं मिलती भाई, जलता है जले, ठीक है। शुक्र है ये ग्लव्स लगा दे देते हैं, चलो वो पहनने के लिए। तो ये जो कास्टिंग है, अब ये कास्टिंग करने का वो वक्त आ चुका है। अब ये क्या करेंगे कि मोल्टन मेटल जो है हमारे पास उसको हमारे यूज करेंगे, बहुत ज्यादा गर्म है ये देखिए, तो ये यूज कर रहे हैं। अब हमारा जो मोल्ड बन गया था ना, मोल्ड बन गया था, होलो था, वो खाली था, उस खाली के अंदर हमने मोल्टन मेटल डालना है। ये देखिए यहां पे इस सबके अंदर डालना है और गेटिंग सिस्टम के थ्रू वो आगे जाएगा। नीचे वाला पार्ट मेन है, नीचे वाला पार्ट जो गियर वाला पार्ट है वो मेन है, दूसरा तो सिर्फ गेटिंग के लिए है कि आगे उसने लेके जाना है। ओके, अब ये यूज करेंगे, ये देखिए आराम से उसके अंदर डाल रहे हैं, देखो ये डाला मोल्टन मेटल, ये देखिए ये डाल दिया। इसके बाद हमारे पास क्या आएगा, क्योंकि हमने तो इसके अंदर डाल दिया था, उसके बाद ठंडा हो गया, ठंडा हो गया। अब लेकिन ऊपर की लेयर भी तो बच गई, उस लेयर का क्या करें, उस लेयर को भी तो तोड़ना है ना, उसके लिए क्लीन अप करना पड़ता है, उसके लिए उसकी बाहर की लेयर को खराब मतलब खत्म करना पड़ता है। तो ये हिला हिला के देखिए इस तरह से वाइब्रेशन के थ्रू उसको बाहर वाले पार्ट को, सिरामिक जो हमने लेयर चढ़ाई थी वो हमने खत्म करनी थी, वो हमने खत्म कर दी। इस तरह का प्रोडक्ट अब आ गया। लेकिन ये देखो अब ये वाला जो पार्ट है ये गेटिंग का पार्ट है, ये तो हमें चाहिए नहीं, हमें तो ये गियर चाहिए, तो हमें उसको कट करना पड़ेगा। तो उसको कट करने के लिए अलग से प्रोसेस हमें करनी पड़ती है।
ये देखिए अब ये कटिंग करेंगे, ये कटिंग की, कटिंग करने के बाद एक्चुअल जो प्रोडक्ट आया हमारे पास वो ये है, ये है। और इसको ऊपर ये देखो गेटिंग का जो बचा वो पार्ट भी इसको रब करके, इसको ग्राइंडिंग करके खत्म करना है। तो ये देखो ग्राइंडिंग करने के बाद खत्म करते हैं और उसके बाद हम इसके ऊपर जो केमिकल अलग अलग, ताकि उसके ऊपर क्रोजन ना हो, खत्म ना हो, ठीक है, खराब खराब ना हो, इसके लिए हम इसके ऊपर लेयर इस तरह से कर देते हैं। तो ये देखिए कितना तरीके से चल रहा है ना। तो हम कहते हैं ना कंपनी की बनी चीज, कई बार होता है कि ये गियर ले लो सर, ये कंपनी का है और ये देसी कंपनी का है। लोग जो जो कंपनी का प्रोडक्ट होता है वो हजार रुपए का और जो हमारा लोकल होता है दो सौ रुपए का, हम कहते हैं दो सौ रुपये लगा ले। लेकिन कारण देखो दोनों का अगर मैन्युफैक्चरिंग का देखोगे ना बहुत ज्यादा डिफरेंस होगा। यहाँ एक एक चीज मेथड बहुत ही अच्छे वे से करा जा रहा है, गियर के ऊपर इतनी ज्यादा फिनिशिंग इतना प्रॉपर किया जा रहा है, तब आप कहते हो कि हाँ ये यूज करना है हमने प्रोडक्ट, महंगा है लेकिन क्या करें, ठीक है, ओके। कैसे कैसे प्रोडक्ट बन सकते हैं वो भी हमें देखना होता है। तो ये होता है देखिए पॉलीकास्ट, इसको जो हम थ्री डी प्रिंटिंग से बनाते हैं उसको कहते हैं पॉलीकास्ट। और इसको यूज करके हम अलग अलग मटेरियल ब्रॉन्ज का भी बना सकते हैं। देखो ये देखिए ब्रॉन्ज का बन गया, स्टेनलेस स्टील का बन गया, ठीक है, स्टेनलेस स्टील का बन गया। तो ये पिनियन बन गए थे। अब ये देखिए हमारे पास कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड भी इसके थ्रू बनाई जा सकती है। ये देखिए कितना खूबसूरत एक रिंग जो है, इसको पहले हमने पॉलीकास्ट बनाया, फिर एक्चुअल रिंग बनाई, ये ये एक्चुअल रिंग बन गई। तो इस तरह से जो मतलब मुश्किल, बहुत ज्यादा मुश्किल है बनाना। ये ऐसा ऐसा क्या पैटर्न बना सकते हो, ऐसा बना सकते हो आप लकड़ी का पैटर्न, कितना मुश्किल है। और यहां एग्जैक्ट आप सेम शेप बना रहे हो, पॉलीकास्ट यहां पे बनाया, उसके बाद ये बना दिया, ओके। तो ये हमारे पास होता है कि investment casting. ये देखो, ये पार्ट देखो पॉलीकास्ट, और ये एक्चुअल में ये बना, एक्चुअल में ये बना। ये देखो कितना ज्यादा हम एक्यूरेसी के साथ चीजों को बना सकते हैं। तो ये होता है हमारे पास investment casting, ठीक है। तो हमें इसके बारे में बड़े आराम से सोचना पड़ता है और समझना पड़ता है। समझ आया कि नहीं मुझे ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और एक चीज बताएं, आपको कौन सा प्रोडक्ट पता है जो investment casting के थ्रू बनता है? आप में से किसी को पता है? देखते हैं investment casting में आ, किसको नॉलेज है, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा एक सेक्टर आने वाला है, ठीक है। आने वाले टाइम में जो investment casting है बहुत ज्यादा बढ़ेगी, क्योंकि थ्री डी प्रिंटिंग के थ्रू करना काम वो आने वाले फ्यूचर है। आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत ज्यादा समझ आया होगा, बड़ा इजी है। यही अगर हम बुक खोलते हैं तो बुक में हमें कुछ भी नहीं पता लगता कि क्या कहना क्या चाहता है मेरे भाई, तो ये बहुत ईजी है। ओके, अगर आपकी कास्टिंग में इंटरेस्ट और ज्यादा है तो मुझे ये बताएं कमेंट बॉक्स में, आप और क्या कास्टिंग के बारे में समझ चाहते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे, और ऐप जरूर डाउनलोड करें अगर आप JE की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, App Download करें। ऐप का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Thank you, thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे।